ओम स्री गनेश रायनम दोस्तो शमाधान ही शमाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ जून बुद्वार के रासी फलक के बारे में कि इहां दिन मित्वन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन रासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते हैं इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साति सात आज आपके प्रतेक कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आज आपको प्राप्त होगा नई यो अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अठके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फलसफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पूजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अमल भी करने की आवशक्ता है अन्यता आप फाइनेंशियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्य भार की आज अधिकता रहेंगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साती साथ अपना काम किसी और पर ना आपती असंभव है साती साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहन आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साती साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किस अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वहवी आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिष्टे में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकरसन की आज संभावना है मनोरंज के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेस करना लाबदायक रहेगा कारचित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्थ होने की संभा हो सकता है साथ-साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक प्रेणाम प्राप्थ होगा जिया दोस्तों वैवसाय के दरश्टी से आज की स्थिति आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छ कैसा रहने वाला है दोस्तों ब्रहम भैं वैपीडा की इस्तिति आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए रहेंगे खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्य खान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को आप 11 या फिर 21 दुरवा की गांटे चड़ाएं और आप ग करेंगे और आपको ऐसा करने से सुब फलो की प्राप्ती होगी और आपके समस्त कर रहें बहुत आसानी से बनते चिले जाएंगे दोस्तो बगवान श्री गनेश जी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै श्री गनेश अवश्य लिख